Hello students, welcome to my YouTube channel. तो स्टूडेंट्स मार्च 2024, ओके, कॉस्टिंग નું पेपर, कॉस्टिंग નું पेपर આપણે सॉल्व કરશું। અને છોકરાઓ कॉस्टिंग के पेपर में अभी जो आपको क्वेश्चन आया था, ठीक है, अब उसमें देखो मैं आपको फटाफट से उसके सारे एमसीक्यू के आंसर सॉल्व करवा देता हूँ। देखो नॉर्मली यहाँ पर जो आंसर होता है वो आप कैसे निकाल सकते हो वो मैंने आपको एक शॉर्ट क्वेश्चन में भी यूट्यूब पे समझाया था, ठीक है। आप यूट्यूब पे मेरे पास ईयर के क्वेश्चन में जाओगे तो शॉर्ट क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि एट लैक्स का काम है, उसको एटी परसेंट कम कर दिया, मतलब एटी परसेंट कंप्लीट कर दिया। तो एटी परसेंट अगर एट लैक्स का करते हैं तो आ जाता है सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड। अब सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड के लिए उन लोगों को जो वर्क सर्टिफिकेट मिला है ना, वो मिला है फाइव सिक्सटी। तो फाइव सिक्सटी उसमें से लेस कर दो, तो फाइव सिक्सटी उसमें से अगर लेस कर देते हैं तो आता है एटी थाउजेंड। अब ये जो आया ना वो अनसर्टिफाइड वर्क आया, लेकिन ये हमें अनसर्टिफाइड वर्क का कॉस्ट चाहिए, ये कॉस्ट नहीं है। तो मैंने आपको क्या बताया था कि यहाँ पर जो अमाउंट है वो कितना काम कंप्लीट हुआ वो अमाउंट है, और छः लाख चालीस हज़ार के लिए हमने कितना खर्चा किया था, तो खर्चा किया था फोर लाख फोर्टी एट थाउजेंड। तो एटी थाउजेंड के लिए कितना खर्चा करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करोगे ना तो eighty thousand into four lakh forty eight thousand divide by six lakh forty thousand और आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा फिफ्टी सिक्स थाउजेंड। एक बार चेक कर लो। देखो मैं अभी यहाँ पर ज़्यादा समझाऊंगा नहीं बिकॉज मुझे आपको SOLUTION पे ध्यान देना है, तो आपका आंसर ये आ जाएगा। बस आप SOLUTION की प्रोसीजर देख लो, क्योंकि अभी तो एग्जाम ऑलमोस्ट खत्म हो गई, तो मैं बस आपको यहाँ पर समझा नहीं रहा हूँ, बस सिर्फ SOLUTION करवा रहा हूँ फटाफट से, ठीक है। चलिए तो देखो यहाँ पर अभी आपको क्या पूछा गया कि contra credit to PNL account five lakh seventy six thousand, okay, and this amount calculate on the basis of two by third of the eighty percent cash price. मतलब देखो आपको फाइव लाख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड की अमाउंट जो दे रखी है ना, वो किसी प्रॉफिट लॉस अकाउंट का जो टोटल प्रॉफिट था ना, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट का जो टोटल प्रॉफिट, उस टोटल प्रॉफिट का two by third into eighty percent, मतलब एटी डिवाइड बाई हंड्रेड करके दिया था। तो ये टोटल प्रॉफिट आपको ढूंढना था। तो five lakh seventy six thousand into three into hundred, क्योंकि ये थ्री सामने जाए तो मल्टीप्लाई में हो जाएगा, ये हंड्रेड भी सामने जाए तो क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में, और ये दो और एटी ये सामने जाए तो डिवाइड में, तो आपको x का वैल्यू मिल जाएगा। आप चेक करो, ठीक है, आपको एक्स का वैल्यू मिल जाएगा। चेक करो, five lakh seventy six thousand into three into hundred divide by two divide by eighty, कितना आ रहा है? आंसर आ रहा है कुछ टेन लैक्स एटी थाउजेंड। ये अपना हो गया एक्स, ये आ गया आंसर टेन लैक्स एटी थाउजेंड। देखो कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं वो नीचे कमेंट में करना, ठीक है, सबको कमेंट करनी है जितने मार्क्स आपके आए हैं, जितने राइट होते हैं, ठीक है। और, और कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। यहाँ पर कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट, मैंने आपको पता है जब इम्पोर्टेंट दिए थे ना मैंने कॉस्टिंग के, उसमें ये बताया था कि कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट और एस्केलेशन क्लॉज ये कर लेना, यहाँ से या तो एमसीक्यू आएगा तो थियरी आएगी। तो देखो यहाँ पर एक कॉस्ट प्लस कॉन्ट्रैक्ट की थियरी आई, उसमें ऑप्शन होगा contract plus percentage of profit, मतलब contract plus percentage of profit, मतलब कॉन्ट्रैक्ट एक्सपेंस जो होगा ना उसके ऊपर। फिर यहाँ पर आ जाएगा, क्या पूछा है, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट में अनसर्टिफाइड वर्क का मतलब क्या है? यार ये तो बहुत सिंपल है, ऐसा वर्क जो अभी तक सर्टिफिकेट नहीं मिला है उसको अनसर्टिफाइड वर्क बोलते हैं। तो मतलब वर्क नॉट सर्टिफाइड हो गया, जिस वर्क को अभी सर्टिफिकेट नहीं मिला वो अनसर्टिफाइड वर्क हो गया ना, सिंपल सा। अब ये भी बहुत सिंपल था कि आपको कॉस्ट दे रखी है पर पैसेंजर किलोमीटर की और आपको बोला है दो सिटी के बीच में हम 300 किलोमीटर ड्राइविंग, ठीक है, तो 0.64 को 300 से मल्टीप्लाई कर दो, कितना आता है, 0.64 इंटू तीन सौ, वन नाइन्टी टू। अब 192 आपका आंसर नहीं है, बिकॉज यहाँ पर बोला है कि आप जो प्रॉफिट लेने वाले हो ना, वो आप जो भाड़ा लोगे ना उसके ऊपर 40% आपका प्रॉफिट होगा। मतलब समझो अगर आपका जो रेंट होगा ना वो 100 रुपये लोगे तो उसमें 40% क्या करोगे, प्रॉफिट करोगे, 40% क्या होगा, प्रॉफिट होगा। तो आपका जो कॉस्ट होगा वो कितना परसेंट हो जाएगा, 60%। यही तो था, हाँ ना। मतलब 100 रुपये अगर टिकट का भाड़ा है तो उसमें 40% प्रॉफिट है, क्योंकि फेयर इनकम जो भाड़े की इनकम है उसके ऊपर प्रॉफिट 40% चाहिए, ठीक है। और ये तो अपनी क्या आ गई, टोटल कॉस्ट आ गया। तो आपको क्या करना है कि कॉस्ट के ऊपर अगर आपका भाड़ा 100 था, 60 की कॉस्ट पे भाड़ा अगर 100 था तो 192 की कॉस्ट पे भाड़ा कितना, तो यहाँ पर 192 इंटू हंड्रेड डिवाइड बाई 60, तो आंसर आ गया 320। तो ये अपना 320 आंसर आ गया, ठीक है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पर पूछा है which of the following item is consider as a fix cost. बहुत सिंपल है यार, फिक्स कॉस्ट किसे कहते हैं, लाइसेंस फी फिक्स कॉस्ट होता है, ये तो वेरिएबल हो गया, ये भी वेरिएबल हो गया, ये भी वेरिएबल हो गया, ये ही फिक्स हो गया, काम खत्म। फिर यहाँ पर क्या पूछा, which of the following item is consider the variable cost. अच्छा वेरिएबल कॉस्ट कौन सा हो गया, तो देखो ये फिक्स कॉस्ट हो गया, ये भी फिक्स कॉस्ट हो गया सैलरी, ये भी फिक्स कॉस्ट हो गया, ये वेरिएबल कॉस्ट हो गया, तो ये आपका आंसर आ गया।
खत्म। चलिए उसके बाद आपको बोला क्या गया कि हम लोगों ने अगर 1000 यूनिट इनपुट किया है, इंट्रोड्यूस मतलब इनपुट किया, उसमें 10% नॉर्मली लॉस हो जाता है, तो मतलब 1000 में से 100 यूनिट लॉस हो जाता है, 900 यूनिट का प्रोडक्शन होगा। लेकिन हमारा प्रोडक्शन 900 नहीं हो रहा है, 920 हो रहा है, ये तो अच्छा है ना हमारे लिए। मतलब 900 का प्रोडक्शन होना चाहिए, 920 का हो रहा है, तो 20 यूनिट एक्स्ट्रा बन रहे हैं, तो ये गेन हो गया। कौन सा? एबनॉर्मल गेन, तो 20 यूनिट का एबनॉर्मल गेन हो गया, काम खत्म। उसके बाद आपको बोला कि हम लोगों ने 3000 यूनिट इनपुट किया था, तो 3000 यूनिट इनपुट किया, उसमें से एक्चुअल प्रोडक्शन आपको दे रखा है, नॉर्मल लॉस दे रखा है 10% ऑफ इनपुट, मतलब इसका 10% लॉस हो जाता है, तो ये आ जाएगा 2700। और यहाँ पर बोला एक्चुअल प्रोडक्शन जो है ना वो 2400 यूनिट हो रहा है, तो यहाँ पर तो नुकसान हुआ ना, सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ की जगह पर 2400 यूनिट ही बन रहा है, मतलब 300 यूनिट और कम बन रहा है, तो ये लॉस हो रहा है। कौन सा? एबनॉर्मल लॉस। तो यहाँ पर वैसे पूछा ही एबनॉर्मल वेस्टेज बताओ, 300 यूनिट। चलो, which of the following process costing is not implement. अच्छा, कौन से प्रोसेस कॉस्टिंग नहीं लागू पड़ता? देखो सॉप बनाने, रबर बनाने और डेयरी बनाने के प्रोडक्शन में हमने प्रोसेस कॉस्टिंग से ही काम होता है। कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग यहाँ पर होता है, कंस्ट्रक्शन वर्क में कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग होता है, प्रोसेस कॉस्टिंग इंप्लीमेंट नहीं होता, ठीक है, ये तो बेसिक सा नॉलेज है। अब यहाँ पर पूछा है कि in process costing abnormal loss is debited to. देखो एबनॉर्मल लॉस जो है वो पीएनएल अकाउंट में ही डेबिट करते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। The difference between the budgeted amount and actual cost, budgeted amount and actual cost is called. ये तो देखो बुक्स में है, मैंने कल भी आपको telegram पे बोला था कि बुक्स के ही एमसीक्यू करके जाओ, आराम से पास हो जाओगे, ठीक है। आप इधर उधर के फांफे मार रहे हो ना कि इधर से पीडीएफ मिल जाए उधर से मिल जाए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। बुक्स के पहले कर लो, प्रायोरिटी बेस पे तो बुक्स के कर लो। 15 में से 10 एमसीक्यू तो बुक्स से ही होंगे, 5 एमसीक्यू इधर उधर के होंगे, वो भी कॉपी करके लिख लेना, ठीक है। इफिशियंसी वेरिएंस मतलब क्वांटिटी वेरिएंस हो जाता है, ये भी बुक्स में है, सेम है, आप चेक कर लेना। और यहाँ पर पूछा है कि, तो देखो यहाँ पर क्या पूछा है, it's refer to set a parameter that can be achieve by the considering the past information and predicting the future changes. तो देखो पास्ट, पास्ट इंफॉर्मेशन को अगर आप एक बार एज अ कंसीडर करके फ्यूचर में इसमें क्या चेंजेस होने वाला है उसके हिसाब से अगर आप देखते हो ना, तो मुझे यहाँ पर लग रहा है हिस्टोरिकल कॉस्ट आएगा, क्योंकि देखो बुक्स के अंदर है ना सेम टॉपिक यहाँ पर अवेलेबल है। देखो हिस्टोरिकल स्टैंडर्ड में यहाँ पर अवेलेबल है कि those are the standard fixed by the reference to record the past performance, ठीक है। तो इसके बेस पे मुझे लगता है कि यहाँ पर आंसर ये आना चाहिए, ठीक है। फिर भी एक बार देख लेंगे, इसका अगर आंसर कुछ और आता है तो चेंज करेंगे।
उसके बाद अगर आप यहाँ पर देखो तो क्या करेक्ट है। अब देखो यहाँ पर अगर सारे ऑप्शन पढ़ते हो ना तो एक बहुत सिंपल सा दिख रहा है कि पहले तो देखो मटेरियल प्राइस वेरिएंस और मटेरियल यूजेज वेरिएंस है ना, वो दोनों मिला के क्या होता है, कॉस्ट वेरिएंस। तो ये तो आंसर सही है, लेकिन चेक करो कि क्या कहीं पे क्वेश्चन में ऑल ऑफ द अबव तो नहीं दिया ना, क्योंकि फिर कभी-कभी होता है ऑल ऑफ द अबव दिया होता है तो ए और सी भी करेक्ट हो सकता है ना, तो ऐसा कुछ नहीं है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी ही आएगा। तो ये हो गया आपके सारे एमसीक्यू। तो कमेंट कर लेना आपके एमसीक्यू के कितने राइट आंसर है वो। अब उसके बाद देखो ये जो सारे क्वेश्चन है वो पास ईयर के पेपर के और बुक्स के पूछे हुए क्वेश्चन है, ऐसा कुछ नया नहीं है, मैंने आपको करवाया था, उसको करके जाओगे तो भी पास हो गए होंगे। अब इसके आंसर ऑलरेडी आप देखोगे तो कोर्स के अंदर आपको मिल जाएगा, कहीं ना कहीं आपको मैंने सब सॉल्यूशन करवाया। बात करते हैं थियरी। थियरी के लिए अगर देखें तो थियरी क्या पूछी थी आपको, अच्छा थियरी में पूछा था एस्केलेशन क्लॉज। देखो मैंने चिल्ला चिल्ला के बोला था कि ये इंपॉर्टेंट है और आया भी है, और मैंने शायद आपको बताया भी है, आप देखो मेरा वीडियो ऑलरेडी अवेलेबल है, ठीक है, कॉस्टिंग के इंपॉर्टेंट पे, वहाँ पर मैंने ये सारी के सारी थियरी दिया था, ठीक है, कर लिया होगा तो पास हो गए होंगे, ठीक है। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अभी उसके बाद आपकी आने वाली एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक, और हो सके तो मेरे लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना ताकि आपको आगे के जो भी इंपॉर्टेंस है या कुछ भी है तो मिलता जाए, ठीक है। गुड बाय और टेक केयर।